हेलो चिल्ड्रन, कुसुम मैम की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम फिफ्थ क्लास के सब्जेक्ट English का lesson second the lion king में आने वाले कुछ एमसीक्यूज़ को सॉल्व करना सीखेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले एक बात बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि आगे से भी जो मैं और वीडियो डालूँ तो वो सबसे पहले आपके पास पहुँच सके। तो देखिए, आज हम शुरुआत करते हैं यहाँ पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन फर्स्ट है, who is known as the king of forest? King of forest के रूप में कौन जाना जाता है, यानी कि जंगल के राजा के रूप में किसे जाना जाता है? रैबिट, रैट, एलिफेंट या लॉयन? तो बताओ बच्चों, जंगल का राजा कौन है? हम्म, लॉयन, शाबाश। और ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन है D. Second question is here, where do wild animals live in? Wild animals कहाँ रहते हैं? जंगली जानवर कहाँ रहते हैं? ऑप्शन देखिए, ए ऑप्शन है फॉरेस्ट, बी में दे रखा है सिटी में रहते हैं, सी है विलेज में रहते हैं, या डी ऑप्शन है स्कूल में रहते हैं। बताओ वाइल्ड एनिमल्स कहाँ रहते हैं? फॉरेस्ट में। ओके, तो ऑप्शन कौन सा है ये बताओ। ऑप्शन आएगा ए, ए ऑप्शन आ जाएगा। Third question is, who sang the sweetest song? सबसे ज़्यादा मधुर गीत कौन गाता है? यहाँ ऑप्शन दे रखे हैं मंकी यानी बंदर गाता है, डंकी गधा गाता है, बर्ड्स गाते हैं या लॉयन गाता है। तो बच्चों ऑप्शन क्या आएगा बताओ? ऑप्शन आएगा हमारा सी, यानी कि बर्ड्स गाते हैं। Next question is, what do cubs become when they grow up? ये कहता है कि कब्स क्या बनते हैं जब वे बड़े बनते हैं, जब वो बड़े होते हैं, कब्स जो बड़े बन हो जाते हैं तो वो क्या बन जाते हैं? शीप बनते हैं यानी कि भेड़ बन जाते हैं, गॉट बकरी बन जाते हैं, काऊ बन जाते हैं गाय, या फिर लॉयन बन जाते हैं। तो बच्चों कब्स जो होता है, ये देखो यहाँ पर दे रखा है ना, वो लॉयन बन जाता है। ऑप्शन क्या आएगा हमारा? ऑप्शन आएगा D.
Cubs क्या होता है पता है? लॉयन के जो बच्चा होता है उस बच्चे को कब्स बोलते हैं। और कब्स छोटा होता है तो कब्स होता है और बड़ा होकर वो लॉयन बन जाता है। Next question is who is the narrator of the lesson the lion king? The lion king lesson का नैरेटर कौन है? यानी कि इसमें कौन बातें कर रहा है, कौन नैरेट कर रहा है इस लेसन को? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं लॉयन, डियर, बियर या मंकी। कौन है पता है? हाँ, इसमें लॉयन खुद है, तो इसलिए यहाँ हमारा ऑप्शन आएगा A. Next question is who was responsible for the destruction of the forest? Forest के डिस्ट्रक्शन के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? डिस्ट्रक्शन होता है बच्चों विनाश, जंगलों का विनाश हो गया, इसके लिए उत्तरदायी कौन था? अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन दे रखे हैं ट्राइब्स यानी कि कबीले, एनिमल्स जानवर, पशु, या फिर सिविलाइज्ड पीपल सभ्य लोग, या विलेजेस गांव। तो बच्चों इसका ऑप्शन आएगा सिविलाइज्ड पीपल यानी कि सभ्य लोग जो हैं वो इसके रिस्पॉन्सिबल हैं। Young ones of cat are called. Cat के बच्चे को क्या कहा जाता है? क्या कहते हैं? फॉन कहते हैं, क्यों कब कहते हैं, कैट कहते हैं या किटन। तो बच्चों कैट का जो बच्चा होता है उसको किटन कहा जाता है और ऑप्शन होगा हमारा यहाँ पर D. Next question is animals who lived in forest are called. वो एनिमल्स जो फॉरेस्ट में रहते हैं उनको कहा जाता है, क्या कहते हैं उनको? वाइल्ड एनिमल्स कहते हैं, पेट एनिमल्स कहते हैं, बोथ ए एंड बी दोनों ही है, यानी कि वाइल्ड एनिमल्स भी और पेट एनिमल्स भी, या डी ऑप्शन है नन या कोई भी नहीं। तो बच्चों जो जंगल में जो एनिमल्स रहते हैं उन्हें वाइल्ड एनिमल्स कहा जाता है, यानी कि जंगली जानवर, और यहाँ ऑप्शन हमारा आ जाएगा A. Next question is here, who are the greedy, unkind and selfish in the story? कि इस स्टोरी में ग्रीडी यानी कि लालची, अनकाइंड निर्दयी और सेल्फिश यानी कि स्वार्थी कौन है? ऑप्शन दे रखे हैं सिविलाइज्ड पीपल यानी कि सभ्य लोग, ट्राइब्स कबीले वाले, या लॉयन या काउ। तो ऑप्शन आएगा बच्चों हमारा ए यानी कि सिविलाइज्ड पीपल सभ्य लोग, उनको जो है वो ग्रीडी, अनकाइंड और सेल्फिश जो है वो कहा गया है। Next question, living place of dog is called. Dog का लिविंग प्लेस कौन सा है, यानी जो कुत्ता है उसके रहने का स्थान कौन सा है? लिविंग प्लेस पूछा है। ऑप्शन देखिए दे रखा है स्टेबल, डन, डेन, कैनल या हॉल। तो बच्चों स्टेबल जो होता है वो हॉर्स का लिविंग प्लेस है और जो डेन होता है वो लॉयन का लिविंग प्लेस होता है और जो हॉल होता है वो स्नेक का होता है लिविंग प्लेस। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा आएगा सी, यानी कि कैनल। कैनल जो है वो डॉग के रहने के लिविंग प्लेस को लिविंग प्लेस को बोलते हैं। Next question is the young one of a cow is called, यानी कि काउ के बच्चे को क्या कहा जाता है? तो यहाँ ऑप्शन दे रखा है कब कहा जाता है, पप्पी कहते हैं, काफ कहते हैं या फान कहते हैं। तो बच्चों काउ का जो बच्चा होता है उसको काफ कहते हैं और ऑप्शन क्या आएगा बताओ? हम्म ऑप्शन आएगा C. Burrow is the living place of, burrow जो है वो किसके रहने का स्थान है? लॉयन रहता है, स्नेक रहता है, रैट रहता है या रैबिट रहता है? तो बच्चों रैबिट जो है, रैबिट के रहने का जो स्थान होता है उसी को ब्यूरो कहा जाता है और ऑप्शन इसलिए हमारा यहाँ पर आएगा D option. Calf is known as young one of, ये कहता है कि काफ जो है वो किसका बच्चा जाना जाता है? कि काफ किसका बच्चा होता है? हॉर्स का होता है, लॉयन का, काउ का या रैबिट का? तो काफ जो है वो काउ का बच्चा होता है, इसलिए ऑप्शन क्या आएगा बताओ? ऑप्शन आएगा हमारा C. Next question is living place of cow is known as, यानी काउ के जो लिविंग प्लेस है उसको जाना जाता है किसके रूप में? डेन जाना जाता है, शेड, हॉल या स्टेबल। तो बच्चों जहाँ काउ का जो लिविंग प्लेस होता है उसको बोलते हैं शेड, यानी कि छप्पर, और इसका हमारा ऑप्शन आ जाएगा बी ऑप्शन आएगा। Next question is what was the position of lion's kingdom? Lion के किंगडम की पोजीशन क्या थी, यानी कि शेर का जो साम्राज्य था उसकी स्थिति क्या थी? तो ऑप्शन दे रखे हैं ब्यूटीफुल थी, वर्स्ट थी, अगली या मेमराइजिंग। तो बच्चों उसकी जो पोजीशन थी वो ब्यूटीफुल थी, इसलिए यहाँ पर हमारा ऑप्शन आएगा A.
Next question is how forest looked beautiful with, कि फॉरेस्ट जो है वो सुंदर किससे दिखता था? वाटर स्प्रिंग से, पूल से, हिल से या ऑल ऑफ दीज. तो यहाँ पर ऑप्शन बच्चों हमारा आएगा ऑल ऑफ दीज, यानी कि वाटर स्प्रिंग है या फिर पूल्स है, हिल्स है, इन सभी से जो है वो फॉरेस्ट काफ़ी सुंदर दिखता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who lived with wild animals. Wild animals के साथ कौन रहता था? एक्टर्स रहते थे, हीरोइंस रहती थी, हिल ट्राइब्स रहते थे या मंकीज रहते थे। तो बच्चों वाइल्ड एनिमल्स के साथ हिल ट्राइब्स रहते थे, यानी कि पहाड़ी कबीले। तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा सी। तो बच्चों आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए और नया चैप्टर और उसमें आने वाले कुछ एमसीक्यूज़ लेकर आऊँगी। तो बच्चों फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।